दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Astha computer foundation में। फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले फर्स्ट डे Computer class में आप स्टूडेंट का क्या पढ़ाएंगे तो इस बारे में हम वीडियो ऑलरेडी पहले से बना चुके हैं। दोस्तों, अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, वो वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Second Day यानी दूसरे दिन अगर कोई स्टूडेंट आपके पास आता है तो उसे आप कंप्यूटर में क्या सिखाएंगे, क्या बताएंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम इसी विषय पर बात करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। और दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि आपके जो भी फ्रेंड्स हैं उनको भी कंप्यूटर का नॉलेज हो सके और वो भी सेल्फ डिपेंड हो सकें। तो चलिए वीडियो को फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, Second Day में आपको क्या सिखाना है, सबसे पहले पहले दिन जो मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट डे जब Computer class में स्टूडेंट आता है तो उसके बारे में बताया था कि आपको फोल्डर बनाना बताते हैं कैसे हम फोल्डर बनाएंगे और फोल्डर बना करके हम फाइल में फोल्डर को अंदर फाइल को कैसे रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने राइट क्लिक किया और न्यू पर गए और फोल्डर पे क्लिक कर दिया। जैसे फोल्डर पे क्लिक किया, देखिए हमारे सामने फोल्डर बन गया है। और इस फोल्डर को हम रीनेम करके यहाँ पर हम कोई नाम दे देते फोल्डर का, A S T H A, ये लिख दिया और इंटर कर दिया। तो ये फोल्डर हमारा भी एम्प्टी है, हम इसके अंदर कैसे रखेंगे किसी भी आइटम्स को या कोई फाइल को। तो सिंपली यहाँ से हम एक फ़ाइल बना लेते हैं। मैंने यहाँ से ओपन कर लिया दोस्तों अपनी पेंट। तो आपको भी पेंट ओपन कर लेना है कुछ इस तरह। ये पेंट ओपन हो गई है। ओपन होने के बाद यहाँ पर हम एक ड्राइंग बना लेते हैं ऐसे। यहाँ पर एक ड्राइंग बना करके और इसमें हम कोई कलर फिल कर देते हैं कुछ इस तरह। देखिए कलर फिल कर दिया। अब इस फाइल को सेव करना है, तो सेव करने के लिए आपको सिंपली कीबोर्ड से कंट्रोल एस प्रेस करना है। सेव का डायलॉग बॉक्स आपके सामने आ जाएगा। डेस्कटॉप पे हमने फोल्डर बनाया था, डेस्कटॉप पे आपको क्लिक करना है और फोल्डर मेरा था A S T H A नाम से। इस फोल्डर पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ओपन कर देना है। जैसे ओपन करेंगे फोल्डर आपका देखिए एड्रेस बार में पहुंच गया है। और यहाँ पर हम इस फोल्डर के अंदर जो भी फाइल बनाएंगे उसका नाम दे देते हैं। तो मैंने यहाँ पर नाम लिख दिया A C F Astha computer foundation.
इसको इस तरह सेव कर दिया है और सेव पे क्लिक कर दिया। तो देखिए फ़ाइल हमारी फोल्डर के अंदर सेव हो गई है। अब इस फाइल को हम यहाँ से क्लोज करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने फ़ाइल तो सेव कर दी है और यदि आपकी फ़ाइल फोल्डर के अंदर सेव है
और उससे आप डिलीट कर देते हैं, जैसे मैंने इसको डिलीट कर दिया, राइट क्लिक किया उसी पर और डिलीट ऑप्शन को सेलेक्ट किया और यहाँ से देखिए फ़ाइल हमारी डिलीट हो गई। और ये फ़ाइल हमें डिलीट नहीं करना था, ये गलती से मैंने डिलीट कर दिया। तो जैसे आप कोई फ़ाइल गलती से डिलीट कर देते हैं अपनी बनाई हुई कोई भी फ़ाइल, तो उसे आप दोबारा रिस्टोर कहाँ से करेंगे, ये आपको बताना है स्टूडेंट को। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से हम इसको क्लोज करते हैं। तो दोस्तों जो भी फाइलें हम डिलीट करते हैं अपनी, वो सारी फाइलें हमारी जाती हैं रिसाइकल बिन में। देखिए आपके डेस्कटॉप पर ये रिसाइकल बिन आपके सामने लगा हुआ है, ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इस पर जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे तो देखिए जो फाइल मैंने डिलीट की थी, यहाँ पर देखो ए सी एफ नाम की फ़ाइल है। यहाँ से इसका हम थोड़ा लार्ज आइकन लगा लेते हैं। ये देखो हमारी फ़ाइल आ गई है। और हम क्या करेंगे, इस फाइल पर जैसे राइट क्लिक करेंगे और रीस्टोर कर देंगे तो ये फाइल जहाँ से आई है दोस्तों, ये फाइल उसी फोल्डर में पहुँच गई होगी।
तो इसको यहाँ से हम करते हैं मिनिमाइज़ और अपना हम फोल्डर ओपन करते हैं। मैंने यहाँ डबल क्लिक किया फोल्डर पर, देखिए ये फाइल हमारी फोल्डर के अंदर फिर आ गई। यानी आप कोई फाइल अगर गलती से डिलीट कर देते हैं जिसे आप डिलीट नहीं करना चाहते थे, तो कंप्यूटर आपको एक चांस देता है कि आप उस फाइल को रिसाइकिल बिन से रिस्टोर कर सकते हैं। जैसे मैंने अभी आपको डिलीट करके दिखाया और लौट के वापस रिस्टोर करके भी दिखाया है। और एक ऑप्शन ये भी है कि यदि आप किसी फाइल को डिलीट करना चाहते हैं और ये भी चाहते हैं कि वो रिसाइकिल बिन में ना जाए, तो इसके लिए आप क्या करेंगे, उस फाइल को सेलेक्ट करना है। इसके बाद अपने कीबोर्ड से आप शिफ्ट की के साथ डिलीट की प्रेस करेंगे। तो जैसे हम यहाँ शिफ्ट के साथ देखिए डिलीट की प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए लिखे हमारे सामने एक मैसेज आ रहा है, are you sure you want to permanently delete this file, यानी ये जो फाइल हमारी है परमानेंटली डिलीट हो जाएगी अगर हम यहाँ पर यस कर देंगे, ये फाइल हमारी रिसाइकिल बिन में नहीं जाएगी। और अगर आप ऐसे ही डिलीट करते हैं विदाउट शिफ्ट के, राइट क्लिक करके डिलीट करते हैं, तो इसमें देखिए लिख कर आकर आ जाता है, लिख करके आता है कि are you sure want to move the file to the recycle bin, यानी यहाँ से फाइल डिलीट होकर के रिसाइकिल बिन में जाएगी। ये भी आपको बताना है कि रिसाइकिल बिन में फ़ाइल किस तरह जाती है और किस तरह डिलीट करने से वो रिसाइकिल बिन में नहीं जाती है, तो ये भी आपको बताना है। इसके बाद आपको क्या बताना है फ्रेंड्स, इसको मैंने यहाँ से क्लोज किया।
इसके बाद आपको थोड़ा सा नॉलेज टास्क बार के बारे में देना है कि जो हमारा सबसे नीचे बॉटम में बाय डिफ़ॉल्ट पट्टी होती है डेस्कटॉप के बाय डिफ़ॉल्ट में, तो ये जो बॉटम में पट्टी होती है इसे हम कहते हैं टास्क बार। तो इस टास्क बार को देखिए, अभी हम यहाँ पर जैसे डेस्कटॉप पे जाते हैं हमारा टास्क बार देखिए ऑटो हाइड हो गया, और जैसे ही हम वहाँ पॉइंटर ले जाते हैं माउस का, ये टास्क बार फिर शो कर रहा है। तो ये ऑटो हाइड और अनहाइड आप कैसे करेंगे टास्क बार को, ये भी आपको बताना है। तो इसके लिए फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, टास्क बार पर राइट क्लिक करेंगे। कहीं पर भी आप टास्क बार पर राइट क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टीज़ पे जाना है, सबसे नीचे लिखा है प्रॉपर्टीज़, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमारे पास ये एक डायलॉग बॉक्स आया है जिसमें लिखा है task bar and start menu properties, यानी टास्क बार और स्टार्ट मेनू की सारी सेटिंग यहाँ से की जाती है। और यहाँ पर देखिए ऊपर से दूसरा ऑप्शन है, लिखा है auto hide the task bar. जैसे आप इस पर टिक है आप हटा दीजिए और यहाँ से कर दीजिए अप्लाई एंड ओके, या आप डायरेक्ट ओके कर सकते हैं। जैसे आप ओके करेंगे तो देखिए हम माउस पॉइंटर अगर, अगर टास्क उस पर रखते हैं डेस्कटॉप पे, तब भी मेरा टास्क बार देखिए हाइड नहीं हो रहा है, यानी ये परमानेंटली शो हो रहा है यहाँ पर देखिए। तो ये चीज़ आप आपको बताना है। अगर आप हाइड करना चाहते हैं तो राइट क्लिक करके आपको प्रॉपर्टी पे जाना है, ऑटो हाइड टास्क बार पे आपको फिर क्लिक कर देना और ओके कर देना है। तो ऐसे आप जब ओके कर देंगे तो आपका टास्क बार ऑटोमेटिक फिर वो हाइड होने लगेगा। इसके बाद आपको बताना है कि आप अपना डेट और टाइम कैसे सेट करोगे कंप्यूटर में। अगर आप कंप्यूटर चलाते हैं, सीखने जाते हैं या सीख रहे हैं और आपके सिस्टम का टाइम एंड डेट गलत हो गया तो उसे आप कैसे सही करेंगे। तो देखिए यहाँ टास्क बार के कोने पे नोटिफिकेशन एरिया होती है, इसे बोलते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो भी टाइम है या आपके सामने शो कर रहा है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा change time and date setting, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर आके देखिए लिखा चेंज डेट एंड टाइम, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब जो भी डेट टाइम हो, प्रेजेंट टाइम, वो आप यहाँ से मंथ ले लेंगे। इसको आप इंक्रीज डिक्रीज इधर से और यहाँ से क्लिक करके कर सकते हो। जो भी डेट आपकी हो वो डेट पे आप क्लिक कर देना है आपको। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप टाइम जो भी लगाना चाहते हो वो टाइम आप लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम कोई एक डेट ले लेते हैं, मैंने ये डेट ले लिया। इसके बाद टाइमिंग यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जो भी टाइम लगाना हो ओके कर दीजिए। और यहाँ पर जैसे ही ओके करेंगे तो देखिए आपका डेट और टाइम सेट हो जाएगा। कोने आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन एरिया होती है, यहाँ पे आपको शो करेगा कि ये डेट टाइम हमारी सही हो गई है। इसके बाद इसके बाद दोस्तों क्या बताना है आपको, ये जो हमारा टास्क बार है यह ऑलरेडी बॉटम में ही शो करता है। आप इसे चाहें तो अपने डेस्कटॉप के बाय डिफ़ॉल्ट राइट में, टॉप में, लेफ्ट में, यानी जहाँ चाहें आप इसे मूव कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको सबसे पहले टास्क बार पे राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए लिखा है लॉक द टास्क बार. यहाँ पे जो ये टिक है, यानी ये जो निशान लगा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। आपका देखिए अब राइट जब दोबारा क्लिक करेंगे इस पर तो देखिए वहाँ पर जो टास्क बार पे निशान था हमारा वो हट गया है। अब हमें इसे मूव करना है टास्क बार को, तो आप माउस के ज़रिए, यानी माउस बटन, लेफ्ट बटन आपका माउस जो होता है उसके द्वारा आप ऐसे ड्रैग करेंगे जैसे ही देखिए आपका टास्क बार राइट में पहुंच गया कंप्यूटर के सिस्टम में और डेस्कटॉप के, और जैसे ही आप ऊपर करेंगे कुछ ऐसे ड्रैग करेंगे तो देखिए टॉप में पहुंच गया। और फिर आपको क्या करना है, जैसे आप इधर ड्रैग करेंगे तो ये देखिए आपका टास्क बार लेफ्ट हैंड में आ गया और ये आपका फिर बॉटम में आ गया। यानी इस टास्क बार को आप स्क्रीन के चारों तरफ मूव कर सकते हो, लेकिन ये मूव कब होगा दोस्तों, जब यहाँ पर आपका टास्क बार लॉक नहीं होगा। यदि आपने लॉक कर रखा है तो ये आपका मूव नहीं होगा। तो ये भी आपको बताना है स्टूडेंट को Second Day class में। इसके बाद आपको क्या बताना है फ्रेंड है कि स्टार्ट मेनू खोलने के लिए हमारे पास कितने ऑप्शन हैं। एक तो आप माउस पॉइंटर से स्टार्ट मेनू खोल सकते हैं कुछ इस तरह। दूसरा ऑप्शन है अपने कीबोर्ड से आप विंडो की प्रेस करके टास्क बार स्टार्ट मेनू को खोल सकते हैं। जैसे मैंने विंडो की प्रेस किया और ये हमारा स्टार्ट मेनू ओपन हो गया। ये दो तरीके होते हैं स्टार्ट मेनू ओपन करने के। और तीसरा तरीका जो हमारा होता है, कंट्रोल की के साथ स्केप की जैसे आप प्रेस करेंगे आपका देखिए स्टार्ट मेनू ओपन हो गया। ये भी आपको बताना है, यानी हम तीन तरीके से स्टार्ट मेनू को ओपन कर सकते हैं। आप किसी भी प्रोग्राम को अगर ओपन करना है तो वो कैसे करेंगे, एक तो आप माउस से क्लिक करके ओपन कर सकते हो। जो भी आपको प्रोग्राम ओपन करना है, जैसे आपको नोटपैड ओपन करना है, नोटपैड पे क्लिक कर दीजिए, आपको नोटपैड ओपन हो गया। और कीबोर्ड से अगर कोई प्रोग्राम ओपन करना तो आप कैसे करेंगे, विंडो की प्रेस करिए और एरो से आप जा सकते हैं। आप एरो जो की होती है, जो प्रोग्राम आपको ओपन करना है उस प्रोग्राम पे आपको जा कर के सिंपली इंटर कर देना। जैसे आप इंटर करेंगे आपके सामने प्रोग्राम वो ओपन हो जाएगा। तो इस तरह आप प्रोग्राम को ओपन कर सकते हैं। और इसको क्लोज करने के लिए आपको क्या करना है, ये रेड बटन जो क्रॉस वाला है इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। अगर आप कीबोर्ड से क्लोज करना चाहते हैं तो आपको प्रेस करना है आल्ट की के साथ F4 की। जैसे आल्ट के साथ F4 करेंगे वो प्रोग्राम आपका क्लोज हो जाएगा। तो ये सारी सेटिंग आपको फ्रेंड्स स्टूडेंट को बतानी है Second Day class में, और अच्छे से आपको समझाना है ताकि स्टूडेंट के अच्छे से समझ में आ जाए। उसके बाद आपको अगली की जो क्लास है वो नेक्स्ट वीडियो में हम दोस्तों बताएंगे। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।